Hello dear learners, welcome back to another educational video. Today we will discuss about University Education Commission which was established in between 1948 to 1949, यानी जिसका गठन 1948 से 49 के दौरान किया गया था। इसमें सबसे पहले हम इसके निर्माण की पृष्ठभूमि को जानेंगे, इसके बाद इसके उद्देश्यों एवं इसके द्वारा निर्धारित किए गए कुछ लक्ष्यों को जानेंगे। And at the end of this video we will discuss about some practice questions which are usually asked in your examination. तो आइए सबसे पहले हम लोग इस आयोग के निर्माण की पृष्ठभूमि को जानते हैं। अंतर विश्वविद्यालयी परिषद तथा केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड ने भारत सरकार को एक अखिल भारतीय विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग की नियुक्ति का सुझाव दिया, जिसके प्रस्ताव में कहा गया, भारतीय विश्वविद्यालयों के कार्य का मार्गदर्शन करने के लिए भारत सरकार हंटर कमीशन के आधार पर एक ऐसे आयोग की नियुक्ति करे जो विश्वविद्यालय शिक्षा पर देश की वर्तमान तथा भावी आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर सुधार और विकास के लिए सुझाव दे। भारत सरकार ने इस प्रस्ताव को स्वीकार करते हुए 4 नवंबर 1948 को डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग 1948 से उन्नीस सौ उनचास का गठन किया। क्योंकि इस आयोग का अध्यक्ष डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को बनाया गया था, इसलिए इसे हम लोग राधाकृष्णन आयोग भी कहते हैं। अब आइए हम लोग इस आयोग की नियुक्ति के उद्देश्यों को देखते हैं। इस आयोग की नियुक्ति का मुख्य उद्देश्य यह था कि भारतीय विश्वविद्यालय शिक्षा पर अपनी अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करें और उन सुधारों एवं विस्तारों के विषय में सुझाव दें जो देश की वर्तमान तथा भावी आवश्यकताओं के उपयुक्त होने के लिए वांछनीय हो सकें। अब आइए हम लोग देखते हैं कि इस आयोग द्वारा किन लक्ष्यों को निर्धारित किया गया था। स्वतंत्रता के पश्चात देश में गठित प्रथम शिक्षा आयोग के रूप में विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग का विशेष महत्वपूर्ण स्थान है। आयोग ने शिक्षा के प्रसार के संबंध में लिखा है कि नवीन ज्ञान की प्राप्ति की आकांक्षा में वृद्धि, जीवन के लक्ष्य को प्राप्त करने का प्रयास, समाज की आवश्यकताओं की पूर्ति, जीविकोपार्जन की सुविधाओं की व्यवस्था करना विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग के मुख्य लक्ष्य होने चाहिए। तो दोस्तों ये थी विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग के संदर्भ में एक संक्षिप्त जानकारी। Now we will discuss about some practice questions and the first question is, विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग की स्थापना कब हुई? 4 नवंबर 1948। सेकेंड क्वेश्चन इज, विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग ने शिक्षा को किस सूची में रखा था? तो इसे समवर्ती सूची में रखा गया था। थर्ड क्वेश्चन, स्वतंत्रता प्राप्ति के उपरांत भारत सरकार द्वारा सर्वप्रथम किस आयोग का गठन किया गया? तो विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग का गठन किया गया था। And the fourth and last question is, विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो इसे राधाकृष्णन आयोग के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों इसी के साथ मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।